एक बार फिर से हम रुक करेंगे यूपी के राजपाल राम नाईग जिन्होंने अयोधिया में राम मंदिर बनाय जाने की वकालत की पहले आपको सुनाते हैं राम नाईग ने कहा क्या और उसके बाद उस पर जो सियासी प्रतिक्रियां आ रहे हैं वो भी दिखाएंगे आपको अभी पिछली दिनों आयोधिया में आपने राम मंदिर के बारे में चर्चा की थी इस समय उसके जो मुख्य मुद्धय बावरी मस्जित के हैं उन्हों ने मुगदमे से हटने की बात कही है राम लला को मुख्य देखना चाहते हैं और मंदिर बनाना चाहते हैं इस पर आपका क्या कहना है दिखे मैंने उस समय पर जो बात कही वही फिर दोरा ना है तो मैं दोरा था हूँ कि राम मंदिर जल्दी से जल्दी बने इस प्रकार के भारत के नागरिकों की इच्छा है और वह इच्छा पूरी होनी चाहिए ये राम नायक का बयान और इसके जबाब में समाचवादी पार्टी के अबू आजमी ने आयोध्या में मस्जद बनाने की मांग किये है आजमी ने का है कि ऐसे बयान अद्व संखे को को डराने बाले हैं तिर्मूल को अंग्रस ने राश्ट्रपती से इस पूरे मामले में दखल देने की बांक कर दी है राम नायक जी की एक कंस्टिशनल पोस्ट है इस तरह हलका बयान देना नहीं चीए उनको अगर कानून नाम की कोई चीज इस देश में है तो पहले वहां मस्जद बनना चाहिए और उसके बाद मुकदमा चलना चाहिए उस केस में जो फैसला हो वो फैसला दोनों पक्ष को म कर दिया है देश के कानून के मुँँ पर कालिक पूद दिया है राम मंदिर का मुद्दा कोट में है उस मुद्दे पर जो है वो कोट में कानूनी पर क्रिया चल लही है हाई कोट ने उस पर अपने एक निलने दिया है बादचीत के माध्यम से हमारी हमेशा भूमिका रही है कि बाचीत के माध्यम से या कानून के माध्यम से इसका समाधान होना चाहिए इसमें कहीं हमें कोई किसी कोई आपती नहीं है जहां तक उन्होंने जो बयान दिया है उस पर मैंने देखा नहीं है जहाए, उन्होंने क्या बयान दिया है लेकिन हमारा भूमिका ये हमेशे ये रहिए कि इस विवाद का समाधान बाचीत के माध्यम सेופल दोनों मेरे कले उनकी बेक्तिकत राय होगी समवाजानी पर्थ पर बैठने को बाद शयाद ही रहने होगी क्योंकि उन्हें मालूम है सरवोची नाले ने इसमें इस्तिकन आदेश दे रखा है सरवोची नाले के इस्तिकन के आदेश के खिलाब बोलने का मतलों कंटेंट अब डिकोर्ट होता है मैंने सब्सक्राइब किस रूप में लाइदी है अगर बेक्तिकत राइदी है तो भी उनको इन चीजों से बचना चाहिए क्योंकि अब वो इसमें भाश्पा के काया करता नहीं है या आरिश्य से कार करता नहीं है वो उत्तरपुल देश के गवर्नर है उनको इन चीजों से बचने चीज़े रामनायक जी का बोलना स्वमुचीत का आज नहीं हुआ और हम लोग सोचता है कि रामनायक जी का करने के से मदद देते हैं